गुड न्यूज शेयर करने वाले official notification CA foundation intermediate final new course में एग्जाम दे रहे हो मई जून 24 या नवंबर दिसंबर 24 में भी एग्जाम देने वाले हो, ध्यान से बातें को सुन लीजिए। कुछ बच्चे परेशान हो रहे थे, एग्जाम फॉर्म फिल नहीं कर पा रहे थे, तो ICAI ने टेंशन फ्री कर दिया। बहुत सारे बच्चे परेशान हो करके रो रो करके मैसेज कर रहे हैं, क्या होगा उनका एग्जाम फॉर्म से रिलेटेड। जैसे कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है कि नवंबर दिसंबर 23 रिजल्ट के बाद Automatic Conversion हो जाएगा, बट अभी तक Automatic Conversion हुआ नहीं था क्योंकि दिसंबर 23 का तो रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ। बट आज के डेट में आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें, Automatic Conversion स्टार्ट हो चुका है 1 फरवरी 2024 से। जो लोग ऑलरेडी कन्वर्जन करवा चुके हैं आराम से वेट करें, कन्वर्जन स्टेटस हो जाएगा कंफर्म। लेकिन जो लोग कन्वर्जन नहीं किए, चाहे सीए फाउंडेशन दिसंबर 23 का एग्जाम क्यों ना दिए हो, प्लीज आप लोग Ssp portal पे लॉगिन करके चेक करना, उसके बाद कमेंट करके बता देना क्या आपका Automatic Conversion हुआ या नहीं हुआ। तो इस वीडियो में जो इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं ना, अभी तक यूट्यूब पे किसी ने नहीं बताया। इसके बाद हो सकता है इस वीडियो को कॉपी कर लिया जाए, लेकिन आप लोगों की जानकारी के लिए बता दें सीए फाउंडेशन इंटरमीडिएट फाइनल का Automatic Conversion स्टार्ट हो चुका है 1 फरवरी 2024 से। मुझे पता है कमेंट करके ये नहीं बताएगा कि दिसंबर 23 का रिजल्ट नहीं है, रिजल्ट नहीं आया इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। Automatic Conversion कर दिया गया है, दिसंबर 23 वाले बच्चों को भी न्यू कोर्स में कन्वर्ट कर दिया गया है सीए फाउंडेशन के। रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा दिसंबर 23 का, तो सीधा रजिस्ट्रेशन करोगे सीए इंटरमीडिएट में और पास करोगे तो पास नहीं करोगे तो सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करोगे। एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना सीए फाउंडेशन इंटरमीडिएट फाइनल का मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा, पूरा डिटेल में समझाया है, सारे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले सारे स्टूडेंट्स Automatic Conversion चेक करने के लिए Ssp portal पे लॉगिन करना, सबसे ऊपर में ही करेंट कोर्स स्टेटस में देख लेना, फाउंडेशन वाले को शो करेगा जो कि ओल्ड कोर्स में रजिस्ट्रेशन किए थे उनको शो करेगा C O N F N D 23। इसका ये मतलब है कि वो लोग फाउंडेशन के न्यू कोर्स में आ चुके हैं। जो लोग इंटरमीडिएट वाले अभी तक कन्वर्जन के लिए अप्लाई नहीं किए थे, आप लोग भी लॉगिन करके चेक कर लीजिएगा। देखो मैंने बोला था ना 1 फरवरी से कन्वर्जन स्टार्ट हुआ है, तो न्यू जो वैलिडिटी होगा कोर्स का, जैसे कि सीए फाउंडेशन का 4 साल है, इंटरमीडिएट का भी जितने साल है उतने साल के लिए बढ़ा दिया गया होगा, सीए फाइनल का भी जितने साल है उतने साल के लिए बढ़ा दिया गया होगा। आप लोग कोर्स वैलिडिटी चेक कर सकते हो। इस वीडियो का मकसद यह है कि जो लोग अभी तक कन्वर्जन के लिए सोच करके कन्वर्जन में अप्लाई करेंगे, फिर एग्जाम फॉर्म फिल करेंगे, आप लोग सबसे पहले Ssp portal पे लॉगिन करना है, चेक करना है क्या आपका Automatic Conversion किया गया है। अगर जवाब होगा हाँ, तो सीधा आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर लीजिए CA intermediate and CA final का। देखो किसी को 1 फरवरी को हो रहा है, किसी को 2 को, किसी को 3 को, किसी को 4 को, किसी को 5 को होगा, किसी को 6 को होगा, यानी कि Automatic Conversion स्टार्ट हो चुका है। चेक कर लेना डैशबोर्ड को। जब लॉगिन करके आप लोग चेक करने जाओगे ना तो फाइनल वाले को क्या शो करेगा, C O F I N 23, intermediate वाले को क्या शो करेगा, C O N I N T twenty three और फाउंडेशन वाले को क्या शो करेगा, C O N F N D twenty three. ये अगर डैशबोर्ड पे करंट कोर्स स्टेटस पे शो करता है, इसका ये मतलब है कि आपको न्यू कोर्स में कन्वर्जन कर दिया गया है। अभी बहुत सारे बच्चे परेशान होकर के मुझे मैसेज कर रहे थे, दिसंबर 23 में एग्जाम दिए या इंटरमीडिएट या फाइनल के बच्चे, कि उनको कन्वर्जन करने का ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है, डैशबोर्ड पे भी नहीं है स्टार्टिंग में स्टूडेंट फंक्शन के नीचे, और न ही पेंडिंग एप्लीकेशन में है। क्या करें, एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करें? तो आपको करंट कोर्स स्टेटस चेक करना है, जैसे कि मैंने इस वीडियो में बता दिया ऑटोमेटिक कन्वर्जन हो चुका है, इसके कारण से कन्वर्जन में अप्लाई करने का ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है। तो परेशान टेंशन फ्री हो गए आप लोग, इसके बिना ऑटोमेटिक कन्वर्जन कर दिया गया। जो लोग ऑलरेडी कन्वर्जन में अप्लाई कर चुके हो, अच्छी बात है, कोई इससे प्रॉब्लम होने वाला बात नहीं है। और वीडियो को यहां तक देखे हो तो प्लीज स्टूडेंट्स मेरे हार्डवर्क को अप्रिशिएट करने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें, और इतना ही नहीं इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा CA foundation intermediate and final वाले बच्चों के साथ, ताकि उनको भी पता चल सके और वो लोग भी एग्जाम फॉर्म फिल कर सके। एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, सारे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डायरेक्ट एंट्री का वीडियो आज के दिन में देखने को मिल जाएगा। मुझे पता है ये गुड न्यूज है, लेकिन बहुत सारे बच्चे अभी लॉगिन करने जाएंगे Ssp portal पे तो वो लॉगिन ही नहीं कर पाएंगे, परेशान हो जाएंगे, फिर से नया डाउट कि Ssp portal पे लॉगिन ही नहीं कर पा रहे। बच्चों मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है Ssp portal पे कैसे लॉगिन करना, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखने के बाद आप लॉगिन कर ही पाओगे। प्लीज वीडियो को देख लीजिएगा, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई एडिशनल डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और इतना ही नहीं, एक और अलर्ट है, डिस्क्लेमर दे दे रहे हैं, जिन बच्चों को कन्वर्जन में अभी भी अप्लाई करने का ऑप्शन आ रहा होगा तो वो अप्लाई कर दीजिएगा। जिनका भी ऑटोमेटिक कन्वर्जन हुआ है प्लीज कमेंट बॉक्स में बताइएगा कमेंट करके, जी हाँ आपके साथ हुआ है, ताकि बच्चे लोग भी मेरे ऊपर विश्वास कर सके। वैसे तो बच्चे लोग विश्वास करते ही हैं, लेकिन आप लोग भी कमेंट करके जरूर बताइएगा।